नो चाहर दोस्तों दीठ है आज की 10 जून 2022 और स्वागत है आपका एटोयल डिस्कॉशन में तीन इशूज आज हम डिस्कॉस करेंगे सबसे बहले आर्टिकल हम डिस्कॉस करेंगे इंडिया पाकिस्तान टाइस से समंदित इसमें इंडिस वाटर ट्रीटी पर फोकस किया गया है दूसर आर्टिकल हिंदू का ही इंडिया इरान रिलेशन्स से समंदित दोनों आई आर्टिकल है तो एक पुवर्टी से समंदित अलग से आर्टिकल हम डिस्कॉस करेंगे मिंट का बेसिक्स में उसमें रिवाइस करेंगे डिस्कॉसन हम स्टार्ट करें उससे पहले एक एक एक्जामपल है जो आप एथिक्स में यूज कर सकते हो एक्जामपल देखो काफी दुखद है लखनव में एक लड़के ने अपनी मा की हत्या कर दी गोली मार के बच्चे का कहना है कि मेरी मदर जो है मुझे ओनलाइन गेम्स नहीं खेले देती थी जैसे पबजी और इवन हत्या करने के बाद में दो दिनों तक उस 16 साल के लड़के ने अपनी मा की बोड़ी को चुपा के रखा इवन 10 साल की एक चोटी बच्ची थी उसकी सिस्टर उसको भी धंकाया कि अगर किसी को बताया तो तुमारा भी यही हाल कर दूँगा तो ethics में एक topic है role of family in inculcating the values तो देखो यह जो example है ना इसका जिगर आप कर सकते हो आजकल यह जो इतना ज़्यादा digitalization आ गया है इवन खिलोनों का commercialization हो गया है मतलब बच्चे माबाप के साथ बहुत कम time spend करते हैं क्योंकि entertainment के इतने ज़्यादा source उपलब्ध है एक वो भी time था जब इतना कुछ था नहीं खेलने के लिए बच्चे माबाप के साथ बहुत time spend करते थे मा की कहानिया तो कितनी famous हैं मतलब हम सुनते आये हैं कि मा रात को कहानी सुनाती है बच्चे को नीद आ जाती है लेकिन आज के समय में इतना ज़्यादा commercialization हो गया है माबाप समय बिता नहीं पाते बच्चों के साथ में और values inculcation का time मिलता ही नहीं है तो यह example आप इस्तमाल कर सकते हो जब ethics में आप इस topic के बारे में कुछ लिखो role of family in inculcating the values अब चलिए discussion start करते हैं first important article इंडिया पाकिस्तान relations से समाधित है आप G.S.P.2 के इस topic से आर्टकल को relate कर सकते हो देवों सुरवात में हम basics की बात करेंगे Indus Water Treaty जो की sign हुई थी इंडिया और पाकिस्तान के बीच 1960 में agreement sign हुआ था कराची में भारत की तरफ से उस समय परधामंत्री नहरू ने participate किया था sign करते वक्त और पाकिस्तान की तरफ से उनके जो प्रीमियर थे प्रेजडेंट थे अयूब खान उन्होंने sign किया था इस treaty पर इस treaty में ये decide हुआ था उपर की ये जो तीन rivers है इंडस जेलम और चिनाब इनको यूज क्या जाएगा पाकिस्तान के द्वारा मतलब इनके जो overall rights है वो पाकिस्तान को मिलेंगे और नीचे की तीन नदिया सतलूज रावी ब्यासम इनको यूज करने से समधित rights मिलेंगे इंडिया को ये decide हुआ था लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इंडस जेलम और चिनाब के पानी को इंडिया हाथ भी नहीं लगाएगा ट्रीटी में ये decide हुआ था कि कुछ परपजीज के लिए इन उपर वाली नदियों का पानी भी इंडिया इस्तमाल कर सकता है जैसे hydro electricity generate करने के लिए irrigation के लिए उसी परकार से पाकिस्तान को भी ये rights मिले थे बड़ पाकिस्तान तो lower reparian state है ना मतलब नदिया इंडिया से पाकिस्तान में जा रही है तो इंडिया को तो वैसे भी दिक्कत नहीं है आप कीजिए नदि जब एक बार हमारे देश से निकल गई है तो आप कुछ भी कीजिए हमें क्या ले न देना लेकिन हां इंडिया के concerns ये थे जैसे इन नदियों से कुछ drain जाते हैं पाकिस्तान में नाले पाकिस्तान उनको block ना कर दे पाकिस्तान नालो को block कर देगा तो फिर इंडिया में पानी कठा हो जाएगा इंडिया में बहुत सारे जो खेत हैं वो बर्बाद हो जाएंगे तो इसलिए इन सभी provisions को जगा दी गई थी इस Indus Water Treaty में और इसको broker किया गया था mediation करवाया गया था World Bank के दवरा वैसे देखो 1968 से लेके अभी तक इंडिया और पाकिस्तान के relations में बहुत बात दरार आई हैं लेकिन ये treaty अभी तक चल रही है treaty में provision ये है कि एक permanent Indus Commission establish किया जाएगा जिसमें इंडिया की तरफ से कमिशनर होंगे और पाकिस्तान की तरफ से भी कमिशनर होंगे treaty में ये भी provision क्या गया है कि समय समय पर permanent Indus Commission की जो meetings हैं वो होती रहेंगी ताकि पानी के यूज से संबंदित जो information है वो आपस में share होती रहे दोनों देशों के बीच में और जो भी concerns है उनको भी address किया जाएगा जास के 30-31 मई को permanent Indus Commission की meeting हुई थी और इस meeting में पाकिस्तान की तरफ से कुछ concerns raise किया गए थे और इंडिया की तरफ से भी concerns raise किया गए जैसे देखो काफी समय से पाकिस्तान का एक concern ये है इंडिया जेलम पर जो किसन गंगा hydro electricity project का निर्मान कर रहा है मतलब जेलम की tributary पर और दूसरी तरफ चिनाब की tributary पर भी एक rattle hydro project का निर्मान कर रहा है ये treaty की obligations के against नहीं है मतलब technical design जो है जो treaty में दिया हुआ है उसके against है ऐसा पाकिस्तान का अरूप है लेकिन इडिया का ये कहना है नहीं भाईया ट्रीटी में जो technical design allow किया गया है ना hydroelectric projects के लिए उसी के compliance से हम ये hydroelectric projects का निर्मान कर रही हैं तो इसको लेके ना दोनों देशों के बीच काफी समय से differences हैं मतलब इन projects को लेके किसन गंगा और रेटल दोनों hydroelectric projects को लेके इंडिया कह रहा था कि neutral expert की appointment आप कर दीजिए मतलब world bank को बोल रहा था क्योंकि world bank ने ये mediate करवाई थी ना treaty तो इंडिया बोल रहा था कि आप neutral expert को बुला लिजिए और देख लिजिए इंडिया जो hydroelectric projects का निर्मान करवा रहा है वो treaty में allowed technical design के अंदर ही आता है हमने treaty का violation नहीं किया है जबकि पाकिस्तान ये बोल रहा था कि court of arbitration से इस फैसले का समधान निकलना चाहिए तो world bank ने न दो separate separate process start कर दी मतलब court of arbitration के chairman को भी appoint कर दिया इस issue के लिए और एक neutral expert को भी appoint कर दिया हला कि main जो differences है उनको decide क्या जाएगा neutral expert के द्वारा कोई ऐसा expert third country से है मतलब ना इंडिया से है ना पाकिस्तान से है वो इस फैसले का समाधान करेगा कि हाँ वास्तव में इंडिया के जो ये projects है treaty में allowed design के according ही है या फिर इंडिया के द्वारा treaty में जो provisions लिखे हुए है for example इस height से ज़्यादा hydroelectric project का निर्मान नहीं कर सकता तो इंडिया जो project का निर्मान कर रहा है वो ज़्यादा height का कर रहा है वो ऐसे technical design है जो treaty में allowed नहीं है सब कुछ decide क्या जाएगा neutral expert के द्वरा हला कि पाकिस्तान की इज़्जत रखने के लिए court of arbitration के chairman को भी appoint कर दिया है लेकिन writer कहते हैं आने वाले समय में ना इन issues को लेके थोड़े differences है ना बढ़ेंगे क्योंकि दो separate process start कर दी है world bank ने तो दोनों के कुछ कुछ फैंसले आएंगे तो मामले का सायद समधान ना निकले मामला और उलत जाए और हाल है में जो 31 माई को meetings organize हुई ना इसमें पाकिस्तान ने दो और hydropower plants को लेके objections raise कर दिये ये हैं किस्तवार district में चिनाब की tributary पर चिनाब की tributary हैं मारु सुदार रिवर इस पर दो hydropower plants का construction चल रहा है एक पकल डूल और दूसरा lower कल नहीं इनको लेके भी पाकिस्तान ने objections raise कर दिये हैं इंडिया ने पूरा ब्रोसा दिलाया है हम treaty में जो चीजें allowed है ना मतलब treaty में जो कहा गया है ये technical design का आप hydro power plant establish कर सकते हो उसी design के साथ हम चलेंगे और आपके जो भी concerns है उनको address करेंगे उसी परकार से इंडिया ने भी एक बात बोली कि आपने फाजील का drain को block कर दिया है जिसकी वज़े से जहां पे आपने block किया है उससे पहले आसपास के region में पूरा contamination हो गया है और जो soil की जो productivity है वो कम हो रही ह हैं तो पाकिस्तान ने भी इंडिया को बुरुसा दिलाया कि हम भी इस concern को address करने की कोशिस करेंगे तो इसके बाद article में बोला जाता है जिस परकार से देखो दोनों देशों ने एक दूसरे के concerns को address करने की बात कहीं वो काबिले तारीफ हैं बेसक आगे क्या होगा वो बवी अच्छन होवर है ना उन्होंने कहा था ये ट्रीटी एक bright sport है ये मतलब instable होते world में ये bright sport की तरह है कि किस परकार से दो देश जिनके relation अच्छे नहीं है वो भी कुछ issues को लेके आपस में अच्छे से corporate कर सकते हैं राइटर कहते हैं देखो यही model दूसरे देशों के के dispute है जैसे इंडिया नेपाल के बीच dispute है boundary को लेके और कुछ power projects को लेके तो जहां पर भी dispute है ना इंडिया का या फिर दूसरे देशों का भी वहां पर भी ये model follow किया जा सकता है जो इंडस वाटल ट्रीटी का है इवन इंडिया और पाकिस्तान इस ट्रीटी से सीख लेते ह हुए दूसरे issues को लेके भी corporate कर सकते हैं जैसे reverse की joint study की जा सकती है और climate change का क्या असर पड़ रहा है reverse के पानी पर इसको भी jointly study किया जा सकता है ताकि further दोना देश मिल के परियास कर सके पानी को कंजव करने के लिए तो ये हमने पूरा article discuss किया इंडस वाटल ट्रीटी से करें आप थोड़ा basics revise कर लीजिए आप से पहले आप poverty की definition बताइए definition देखो काफी ज़्यादा जरूरी है UPSC अगर poverty के उपर question पूछती है तो definition आपको याद होनी चाहिए वहाँ पर definition आप बनाने लगोगे काफी सारा time waste हो जाएगा इसलिए definition जरूरी चीजों की आप पहले जुरूरतों को पूरा नहीं कर पाता essence वही है इस परकार की definition आप लिख सकते हो poverty एक ऐसी state है या फिर condition है जिसमें person के पास या फिर individual के पास इतने financial resources नहीं होते या फिर इतनी चीज़े नहीं होती कि वो minimum standard of life के साथ life जीश के अब देखो एक important बात यहाँ पर जो ये term है minimum standard of life ये हर एक society के लिए अलग-अलग होता है जैसे हो सकता है इंडिया में ये कहा जाए कि अगर कोई person एक दिन में 50 रुपे कमाता है तो वो गरीब नहीं है चाइना में ये आंकड़ा अलग हो सकता है USA में अलग हो सकता है तो minimum standard of life जो है वो अलग-अलग होगा अलग-अलग society में इसलिए definition के साथ आप ये भी add कर दीजिए minimum standard of life and well-being that is considered acceptable in society हर एक society में minimum standard of life अलग-अलग accepted होगा तो इसलिए ये line last के आप जरूर add कीजिए complete definition हमारी हो absolute poverty का क्या मतलब है आप एक बाद बताईए life की basic आउसकता है क्या होती है life की basic आउसकता है होती है सबसे पहले food, clothing, shelter, शैल्टर, शैल्टर मतलब रहने के लिए घर, nutrition ये सब जो चीज़े होती है वो किसी भी individual की basic जूरुते होती है सिधा-सिधा अगर मैं आपको absolute poverty की definition बताऊं किसी person की income इतनी नहीं है कि वो अपनी life की basic जूरुतों को पूरा कर सके तो सरकार क्या करती है इन basic जूरुतों को देखते हुए यानि food, housing, shelter, clothing इन सब को देखते हुए एक line डरा कर देती है माल लीजे 1000 रुपे सरकार ने ये line कैसे decide की? सरकार ने ये line ऐसे decide की कि अगर किसी की income 1000 रुपे से उपर है तो वो अपनी सारी basic जूरुतें for example, housing, food, shelter इन सब को पूरा कर सकता है लेकिन अगर कोई person 1000 रुपे से कम कमाता है एक महिने में तो वो अपनी इन जूरुतों को पूरा नहीं कर सकता इसका मतलब वो गरीब है तो ये definition है absolute poverty की सरकार ने एक line ड्रा कर दी इतनी income होनी चाहिए basic जूरुतों को पूरा करने के लिए अगर इस income से नीचे कोई आता है तो वो गरीब है अगर इस income से उपर कोई आता है तो वो गरीब नहीं है तो ये concept हुआ absolute poverty का लेकिन अब आप ध्यान से सुनिएगा relative poverty का concept थोड़ा अलग है मान लीजिए USA में 5 persons है 1, 2, 3, 4, 5 पहले person की एक महिने की income है 10,000 डोलर दूसरे person की महिने की income है 9,000 डोलर तीसरे की income है महिने की 12,000 डोलर और चोथे की है 15,000 डोलर लेकिन पांचवे की है 2,000 डोलर आपने एक चीज यहाँ पे notice की होगी पांचवे person की जो income है बाकि 4 persons की income के अपेक्सा कर्थ काफी कम है 2,000 डोलर पर मंत वैसे देखो 2,000 डोलर में सारी आउसक्ताइं पूरी हो जाती है मतलब life जीने के लिए जिन भी चीजों की आउसक्ता है 2,000 डोलर में वो सारी आउसक्ताइं पूरी हो जाती है लेकिन जिस society में ये 5 persons रहते हैं उस society का जो minimum standard of life है उसके लिए एक महिने में income कम से कम 5,000 डोलर होनी चाहिए क्योंकि जिस society में ये 5 persons रहते हैं उस society के culture के हिसाब से AC होना जरूरी है, घर में car होना जरूरी है laptop होना जरूरी है मतलब ये सब चीजें होना इस society का minimum standard है अब 5 परसन, 2000 डोलर जिसके income है वो ये सब चीजे अफोर्ड नहीं कर सकता वो car नहीं कर सकता वो laptop एफोर्ड नहीं कर सकता ये सब चीजें एफोर्ड नहीं कर सकता लेकिन जो basic life की बुन्यादी चीजें है जैसे shelter, clothing, food इन सब को एफोर्ड कर पाता है 500 परसन, तो इसका मतलब ये 500 परसन relative पूर है वैसे वो परसन absolute ग्रीब नहीं है absolute ग्रीब तो तब होता न जब life की basic आवसकता हैं भी पूरी नहीं कर पाता रोटी कपड़ा और मकान लेकिन पांचवा जो परसन है basic आवसकता हैं पूरी कर पा रहा है लेकिन बाकी समाज से अगर हम compare करें बाकी 4 persons से हम compare करें समाज के minimum standard of life से हम compare करें तो वो person गरीब है relatively गरीब है तो ये poverty है relative poverty समझ गया आप concept क्या है absolute poverty का और relative poverty का relative poverty देखो kind of universal है हर एक देश में है relative poverty अब माली जी एक society में 10 लोग है बाकी 9 की एक साल में income 1 क्रोर डोलर के आसपास है और 10 वे person की annual income एक साल में एक लाख डोलर के आसपास है अब देखो एक लाख डोलर भी बहुत ज़्यादा है लेकिन बाकी 9 persons के अपेक्सा कर तो उसकी income काफी कम है न तो एक लाख डोलर एक साल की income होने के बावजूद वो relative poor है इसलिए relative poverty universal है हर एक देश में exist करती है और जो absolute poverty है वो किसी देश में हो भी सकती है नहीं भी हो सकती है relative poverty देखो inequalities की वज़े से होती है एस मानताओं की वज़े से कोई जुरूई नहीं कि जिसकी person जिसकी income कम है वो गरीब है बस ये है कि उसकी income बाकी लोगों की अपेक्सा करत कम है यानि इन equalities है income में एस मानताओं है तो इसी वज़े से relative poverty को eradicate करना यानि खतम करना मुश्किल होता है जबकि absolute poverty को अपेक्सा करत खतम करना आसान होता है next देखो हम poverty के measurement के बारे में discuss करें उससे पहले मैं आपको बताता हूँ जब भी आपको poverty से computing ये सब चीजे तो है दूसरी dimensions आप poverty से समधित एड करोगे malnutrition, low income illness living conditions unemployment illiteracy education illiteracy एक जैसे points है ये आप लिख सकते हो तो ये सारी dimensions आप जुरूर एड कीजेगा जब poverty के बारे में आपको कुछ लिखना हो हम measurement of poverty discuss करें यानि poverty को कैसे major किया जाता है line क्या है उससे पहले एक और concept मैं आपको करवाना चाहता हूँ poverty के काजिस क्या है यानि poverty होती क्यूं है गरीबी किस करण वस आती है पहले देखो हम कुछ theories की बात करेंगे कि poverty क्यूं आती है उसके बाद हम इंडिया के संदर्व में कुछ specific reasons की बात करेंगे जैसे unemployment एक reason है पूवर्टी का लेकिन ये specific reason है पहले हम बात करेंगे theories की क्या theories दी गई है various thinkers के द्वारा पूवर्टी के लिए सबसे पहले theory तो देखो ये है जो पुराने समय में दी जाती थी अगर कोई गरीब है तो अपने पिछले जनम के करमों की विज़े से गरीब है किसी ने पिछले जनम में पाप किये होंगे जिसकी सजा उसे इस जनम में मिली है यानि वो इस जनम में गरीब है पुराने समय में दी जाती थी ये थोरी आज के समय में totally irrelevant है आज के समय में देखो सबसे पहरी जो थोरी है वो है classical theory classical theory में कहा जाता है अगर कोई person गरीब है तो उसके लिए वो खुदी responsible है अगर कोई person गरीब है तो वो अपनी inefficiency के current गरीब है वो आलसी है लेजी है वो कुछ करना नहीं चाता तभी वो गरीब है लेकिन देखो कुछ sociologist इस theory को मानते नहीं है sociologist कहते हैं गरीबी आती है wage distribution और division of labor की वजह से जैसे doctor skilled होता है doctor की salary काफी ज़्यादा होती है wages काफी ज़्यादा होते है doctor के उसके बाद आप nurse का example ले सकते हो nurse semi skilled होती है तो doctor की आप एक सकर्त nurse की जो wages है वो कम होते हैं थोड़े और सबसे last में ward boy ward boy तो आप कहा सकते हो एक प्रकार से unskilled होता है सबसे कम wages होते हैं ward boy के अब इस example में आपने देखा जो person unskilled है देखो individual को अगर आप skill दोगे तो वो गरीब थोड़ी न होगा आप ये कैसे कह सकते हो कि individual lazy है inefficient है ineffective है इसलिए वो गरीब है मतलब है कि उस person के पास skills नहीं है अगर आप उसको skill दोगे तो वो गरीबी रेखा से उपर आ जाएगा तो आप कैसे कह सकते हो कि individual अपनी गरीबी के लिए खुदी responsible है समझ गए यानि essence ये निकलता है classical theory कहती है कि कोई person अपनी गरीबी के लिए खुदी responsible है लेकिन sociologist इस theory का विरोध करते हैं वो कहते हैं individual को opportunity नहीं मिली उसको skills नहीं हासिल हुई इसलिए वो person गरीब है तीसरा है culture या फिर sub culture of poverty इस concept के अनुसार देखो जो लोग गरीब हैं यानि poor हैं गरीबी में रहते रहते उनका रहन सहन उनका behavior इस परकार से develop हो गया है यानि उनका culture इस परकार का बन गया है अगर कल को प्रिष्थितिया चेंज होती हैं circumstances अच्छी होती हैं या फिर economic changes अच्छे आते हैं तो भी वो गरीबी रिखा से उपर नहीं आएंगे इसके लिए responsible है culture of poverty फिर से बोलता हूँ मान लीजे आज days में unemployment है opportunities ज़्यादा नहीं है circumstances अच्छी नहीं है economic situation अच्छी नहीं है तो कोई person ABC गरीबी रिखा से नीचे आता है अब देखो गरीबी में रहते रहते उसकी आधते उसका रहेंस हैं उसका behavior इस परकार का डवलप हो गया है यानि poverty का एक culture डवलप हो गया है कल को अगर circumstances अच्छी होती है employment opportunities अच्छी है economic situation improve होती है तब भी वो person गरीबी के रिखा से ऊपर नहीं आएगा क्योंकि वो उसने गरीबी का culture जो डवलप टर लिया था उसी culture के हिसाब से वो जी रहा है उसका behavior भी पुराने कल्चर के हिसाब से ही है, ग्रीबी के कल्चर के हिसाब से, उसकी values भी ग्रीबी के कल्चर के हिसाब से ही है, तो ये एक concept है, culture और sub-culture of poverty, next theory है, poverty की social structure, इस theory के अनुसार देखो, अगर social structure किसी देश में ऐसा है कि, उस देश में educational attainment कम है, employment opportunities कम है, unemployment काफी ज्यादा है, health indicators अच्छे नहीं perform कर रहे हैं, तो ऐसी situation में संभावना ज्यादा है गरीबी की, यानि social structure responsible है गरीबी के लिए ना कि individual इस theory के अनुसार, तो ये हमने poverty के लिए responsible कुछ theories की बात की, तो इस परकार से हमने basics तो discuss कर लिए, अब बात करते हैं आज के article की, दिखो आज का जो article है न हाल हिमें, IMF और World Bank से जुड़े authors ने ना, इंडिया में poverty reduction के मामले में अलग-अलग data present कियां, जैसे Center for Monitoring Indian Economy, Consumer, Pyramid Household Survey के अधार पर, WHO के एक paper ने कहां कि इंडिया में जो extreme poverty है ना, कम हुई है by 12.3%, इंडिया में extreme poverty थी, 2011 में 22.5% और 2019 में घटके हो गई है 10.2%, तो इसके comparison में consumer expenditure survey and other data sets के अधार पर, IMF के एक paper ने कहा कि इंडिया में जो extreme poverty है, 2011 में 10.8% थी और घटके रह गई है, 2019 में सिरफ 1.3%, यानि आल्मोष्ट खतम हो गई है, अब देखो, आर्टिकल में कहा जाता है, poverty estimate के accurate होने से क्या importance है, मतलब क्यूं poverty का estimation है, वो accurate होना चाहिए, अगर देखो, हमें सही डंग से पता है, poverty कितनी है, तो हम intergenerational cycle of poverty जो है, इसे address कर सकते हैं, जैसे parents गरीब हैं, उनके बच्चे गरीब, फिर उनके बच्चे गरीब, ये generational जो cycle चल रहा है, poverty का, उसे खतम किया जा सकता है, जब accurate estimation हो poverty का, उसके बाद सरकार को जब ये पता होगा, कौन से reason में कितनी poverty है, सरकार उसी हिसाब से target policy जो है वो launch कर सकती है, सरकार को जब ये पता होगा, कि कौन से section में poverty है, women में है, differently abled sections में है, तो फिर उसी के हिसाब से सरकार policy launch कर सकती है, inclusive growth सरकार ला सकती है मतलब जो inequalities हैं समाज में उसे दूर करने का पर्यास कर सकती है और देश के सभी citizens को जो basic human rights है जैसे education का अधिकार, health का अधिकार ये सब provide करने की कोशी सरकार कर सकती है तो points जो हैं वो normal है मतलब यूँ कह सकते हो कि point खीच दिये है असल में overall जो point निकलते हैं वो 3-4 ही निकलते हैं और देखिए socio-economic जो discrimination होता है communities के अंदर भी और women communities के साथ भी उसे दूर करने का सरकार पर्यास कर सकती है अगर poverty का correct estimation हो सरकार के पास में सबसे last में एक अलग सा point है time poverty, time poverty मतलब ऐसी situation जब आपके पास अपने आपके लिए time नहीं होता तो जब आपके पास अपने आपके लिए time नहीं होता तो health पे uncool असर नहीं पड़ता है मतलब negative impact पड़ता है mental stress ज़्यादा पड़ता है आप खराब choices करते हो तो ये भी एक प्रकार की poverty है time poverty challenges क्या है poverty estimation में सरसे पहले availability of data देखो poverty estimation में बहुत सरे indicators का इस्तमाल होता है जैसे multi poverty index है इसमें 10 indicators होते हैं जैसे electricity है, घर की availability है तो हर एक indicator से सम्मदितना proper data available नहीं होता तो कई बार तो data के अभाव की वज़े से कम ही parameters के अधार पर poverty का जो estimation है वो लगा लिया जाता है और जो important parameters है वो छूट जाते हैं next time, economist bias कई बार देखो जो economist poverty पता लगाने की कोशिस कर रहे हैं न उनके अंदर भी एक bias होता है किस के लिए वो data इकर्था कर रहे हैं जैसे हम आपको example देता हूँ मान लिजे, economist की जो ideology है वो सरकार की ideology से मिलती है तो जान भूज के ऐसा data रखेंगे जंता के सामने जिससे पता लगता हो कि हाँ इस सरकार ने अच्छा काम किया और poverty कम हुई है next, data lag जैसे देखो consumer expenditure survey है इसके अधार पर poverty समद्धी data एकठा किया जाता है 2017-18 का data तो सरकार ने अवी तक release किया ही नहीं सरकार ने कहा था कि इसमें कमिया है तो पुराने data के अधार पर poverty estimation लगाया गया और पुराना data जो है वो और 5 साल पुराना है तो 2022 में आप poverty का estimation दे रहे हो 10 साल पुराना data के अधार पर sections के लोग हमारे देश में रहते हैं तो सब के लिए well-being की एक definition नहीं हो सकती well-being की जो basic definition है वो अलग-अलग हो सकती है अलग-अलग sections के लिए तो parameters का चुनाव करना कि किन parameters के अधार पर poverty का पता लगाया जाए वो भी अपने आप में एक चुनोती है तो यह challenges आते हैं poverty estimation में तो यह हमने article discuss किया conclusion क्या हो सकता है article में तो दिया नहीं इसका conclusion conclusion इसका यह हो सकता है कि अब तो देखो नई-ई technology आ गई है तो नई-ई technologies के अधार पर मतलब advanced technologies के अधार पर सरकार को poverty estimation लगाना चाहिए और specific information होनी चाहिए कि इस reason में यह section जो है वो गरीब है और फिर बाद में ता कि जैसे पहले में हमने discuss किया उसी के हिसाब से targeted approach अपनाई-ई-जास के poverty को खतम करने के लिए मतलब conclusion में आप technology के dimension एड़ कर सकते हो poverty estimation में technology का उपयोग जरूरी है चलते हैं आगे अगला जो article है वो देखो India-Iran relations से समन्दित है context देखो यह है आप GS paper 2 के इस topic से article को relate कर सकते हो और context देखो यह है इरान के विदेश मंतरी हुसेन, अमीर, अब्दुलाहियान यह भारत की आतरा पर आए यह visit देखो इसलिए भी important थी क्योंकि Prophet Muhammad के उपर टिपनिक से जो controversy generate हुई है जिसको Arab countries ने इसका काफी जला विरोध किया और OPEC, नहीं OPEC नहीं, OPEC तो वो टेल वाली organization है Organization for Islamic Corporation यहनि OIC OIC ने भी इस controversy पर India को criticize किया है तो यह पहली बार है कि OIC के कोई Member country का विदेश मंतरी India की यातरा पर आया इस controversy के generate होने के बाद में देखो वैसे India और Iran के जो relations है वो कुछ समय से ठंडे बस्ते में है क्योंकि USA ने ना sanctions लगाये हुए है इरान के ऊपर पहले इंडिया इरान से अच्छा खासा tail import किया करता था लेकिन जब से USA ने sanctions लगाये इंडिया ने tail import करना बहुत कम कर दिया अब negligible tail import इंडिया करता है हमने वो article डिसकस किया था न why gulf countries matter उसमें भी हमने ये चीज़ डिसकस की थी कि इरान से अब oil import काफी कम है दूसरा चाबार port इंडिया ने तो किया इरान में ताकि Central Asia से connectivity को increase किया जासके इसके साथ साथ अफगानिस्तान में भी trade को boost किया जासके लेकिन तालिबान का कबज़ा हो गया अफगानिस्तान की सत्ता पर तो अब समान जो है वो चबार port के थूरू नहीं जा पा रहा है वैसे इसके अलावा चबार port से rail link भी इंडिया ने develop करने की बात कही थी लेकिन वो अभी तक develop नहीं हो पाया है मतलब वो project भी अभी तक तेजी से नहीं चल रहा है तो ये कुछ points हैं जिसकी वज़े से इंडिया और इरान के बीच में जो रिष्ते हैं थोड़े थंडे बस्ते में थे लेकिन ये जो विज़िट है उसने इंडिया और इरान के बीच में relations को एक energy प्रोवाइड की है क्योंकि ये विज़िट ऐसे समय पर आई है जहां इंडिया इस controversy से जूज रहा था प्रोफेट मुहमद के ऊपर टिपनी से समन्दित तो इंडिया ने उस controversy को थंडा करने की कोशिश की कि देखो इरान हमारे साथ है इस controversy के उपर दूसरी तरफ IAEA के जो Board of Governors हैं वो Vienna में मिल रहे हैं ताकि इरान का जो nuclear program है उसके बारे में क्या करना है कैसे action लेना है उस पर decide क्या जास के तो इरान भी दिखाने की कोशिश करेगा कि देखो एक powerful country हमारे साथ है इस issue पर तो दोनों देशों के लिए ये जो इरान की विदेश मंत्री की जो विजिट थी वो एहम है इसके बाद writer कहते हैं देखो रिस्तो को ना से reset करने की आप सकता है इंडिया और इरान के बीच में सबसे पहली चीज हमारे विदेश मंत्री ने जो एक टिपनी की नाम कि US और यूरोप को इरान और वेनुजूला के तेल को international trade में open कर देना चाहिए अभी इरान और वेनुजूला के ऊपर sanctions लगाए है ना तो इंडिया का ये कहना है कि भाईया तुम बोलते हो कि रस्या से भी ना purchase करो इरान से भी ना purchase करो वेनुजूला से भी ना purchase करो तो हम purchase कहां से करें ये दिक्कत है ना अगर आप चाते हो कि हम रस्या से ना purchase करें तो फिर आप इरान और वेनुजूला से परचेज करने दीजिए, किसी से तो परचेज करने दीजिए, हम लाएंगे कहां से तेल, अगर आप इस परकार से सब के उपर ही सैंक्सेंस लगा दोगे तो, तो इंडिया को अब कोसिस करनी चाहिए कि इरान से ओयल का जो इंपोर्ट है, फिट से स इसको भी पूरी तरह से उट्लाइज करना जुरूरी है, चाबार रेल प्रोजेक्ट जो है, इस पर तेजी से काम करना जुरूरी है, चाबार पोर्ट का फूल उट्लाजिशन होना चाहिए, तो ये तो वो स्टेप्स हैं, जो लिए जा सकते हैं, रिलेशन को फिर से करवाया था जो यमेन में एक्टिव है और उन हाउथी रिबल्स को स्पोर्ट किया जाता है इरान के दौरा तो वेस्ट एसिया में एक एक्सिज इमर्ज होके आ रहा है इस्राइल-इंडिया-उ इसे वेस्ट कौईड का मि नाम दिया गया है मतलब वेस्ट एश्या-कौईड तो कुछ experience के दोरा बोला गया कि यह जो initiative है न यह anti-Iran है तो Iran कैसे लेता है इंडिया को कि इंडिया इस initiative में सामिल है वो भी देखने वाली बात होगी यह concern है तो इंडिया को इंडिया को इंडिया को इंडिया के जो भी concern है उनको address करने कोशिस करने इस discussion में इतना ही है thank you thank you very much for discussion